जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज मैं एक बार फिर से आज मैं बात करूंगा भारतीय जो सशस्त्र सेना है, जैसे CPMF, central paramilitary force, विशेषकर जो हमारी Assam Rifles, एक महान त्याग पराक्रम शौर्य सेवा और बलिदान वाली force, तथा इसके अलावा कुछ बातें CAPF इत्यादि बलों में, जो जवानों में, भूतपूर्व सैनिकों में असंतोष, निराशा है, और उसका कारण है उनके जायज़ हितों के साथ अन्याय, तुष्टिकरण। तुष्टिकरण का मतलब होता है, अंग्रेजी में इसे अपीजमेंट कहते हैं, अर्थात अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के लिए दूसरे को हानि पहुंचाना, दूसरे वर्गों को हानि पहुंचाना, दूसरे लोगों को, दूसरे वर्गों को आपस में के लोगों को आपस में उनका ब्रेन वॉश करके उनको आपस में उनमें जो है आपस में उनको लड़ाना, इस तरह का माहौल है। ये सब होते आ रहा है। हमारी महान त्याग पराक्रम सेवा और बलिदान वाली बहुत सारी सेना बलों के अंदर स्वार्थ के कारण जो है सब हो रहा है। अपने जो सेल्फ सेल्फनेस के कारण, और ये इस प्रकार से इसको समझेंगे कि दूसरा है सक्षमता और क्षमता, सक्षमता और क्वालिटी। जैसे आप समझ जाएंगे कि गाड़ी कितनी भी अच्छी हो, लेकिन कुशल ड्राइवर की कमी हो तो मंजिल में पहुंचना, सुरक्षित मंजिल में पहुंचना मुश्किल होगा। दूसरी बात है, अभी गाड़ी कितनी भी अच्छी हो, ठीक है नहीं, गाड़ी कितनी भी अच्छी हो, लेकिन कुशल ड्राइवर, अगर ड्राइवर में कमी है तो मंजिल में सुरक्षित पहुंचाना मुश्किल होगा। दूसरी ओर है, ड्राइवर कितना भी अच्छा हो, कुशल हो, लेकिन गाड़ियों की हालत ठीक ना हो तो मंजिल में पहुंचना मुश्किल होगा, सुरक्षित नहीं होगा। समझ लो हमारी force भी एक, हमारी जो जो भारतीय सशस्त्र सेना बल हैं जो अलग अलग प्रकार के, ये एक यह एक गाड़ी के समान है और इन बलों के जो मुखिया हैं, इन बलों के जो को जो लीड करते हैं, इन बलों के, वह एक ड्राइवर के समान है जो लीड करते हैं। तो इस प्रकार से हमारे भारतवर्ष में कई पार्टी संगठनों का यह हाल है, सशस्त्र सेना आर्म्ड फोर्स संगठनों का यह हाल है। कहीं पर ड्राइवर रूपी मुखिया में कमी है तो कहीं भूतपूर्व सैनिक लोगों रूपी गाड़ी में कमी है, क्योंकि कभी-कभी गाड़ी को कमज़ोर और कुशल ड्राइवर के हाथ में, कमज़ोर और अकुशल ड्राइवर के हाथ में दे दिया जाता है। आ, आ, मतलब जो जो उसे गलत चला रहा होता है। इस तरह से हमें देखना है कि हमारे जो हितों की गाड़ी को चलाने वाला जो लीडर रूपी ड्राइवर है वो कुशल होना चाहिए, तभी फोर्स के लोगों की गाड़ी को वो ठीक देश दिशा में ले जा सकता है। कभी-कभी हमें लगता है कि क्यों गड़बड़ हो रही है, तो हमें रुक जाना चाहिए और अपनी राय मशवरा देनी चाहिए, वरना इतने महान त्याग, परिश्रम, सेवा, शौर्य, बलिदान वाली जो हमारी फोर्स रूपी जो गाड़ी है, वो जवान जो पूर्व सैनिक रूपी यात्री का भविष्य तभी सुरक्षित हो सकता है। क्योंकि कुछ लोग जो है लोभ लालच के चक्कर में जीवन भर पड़े रहते हैं, उन्हें अपने बल के, अपने फोर्स के आत्मसम्मान, मान सम्मान, स्वाभिमान से कुछ लेना देना नहीं होता है। और अपने फोर्स के लोगों के त्याग, परिश्रम, शौर्य, सेवा और बलिदान से भी कुछ लेना देना नहीं होता है, क्योंकि वह सिर्फ पैसे के चक्कर में पड़े रहते हैं। मैं यहाँ पर किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ, और क्योंकि हमारे देश में जो है सबसे बड़ी बीमारी है करप्शन, अपीजमेंट, करप्शन और अपीजमेंट। तो इस जो ये इसी कारण, अपीजमेंट के कारण ऐसा होता है। तो तो दूसरी बात यह है कि आ, सारे बुद्धिजीवी लोग, क्वालिफाइड लोग, आ, और दूसरी बात यह है कि हमारे जो सारे बुद्धिजीवी क्वालिफाइड लोग ना सिर्फ विचारहीन हो गए हैं बल्कि विचार शून्य हो गए हैं। विचार शून्य है कि थोड़े से लोभ लालच के चक्कर में अपने ग्रुप बल का आत्मसम्मान, स्वाभिमान को भी हमारे कुछ लोग भूल गए हैं।
लेकिन कुछ लोग लगे हुए हैं, अच्छी बात है, ईश्वर ने हर किसी के भीतर कुछ न कुछ क्षमता दी है। उस क्षमता को आज हमें पहचानने की ज़रूरत है और हमारे भीतर ईश्वर ने क्या क्षमता दी है और उस हिसाब से हमें उस क्षमता को उपयोग में लाने की ज़रूरत है। इसलिए हमें चाहिए कि प्रत्येक फोर्स के पूर्व सैनिक एकता, प्रेम, शांतिपूर्वक इन गंभीर समस्याओं के समाधान हेतु अपनी संस्था संस्था से तो जुड़े रहें, अच्छी बात है, बिना संस्थाओं से जुड़े हुए और अपनी संस्था भी बना सकते हैं। और कई बार आपने देखा होगा, जैसे पार्टी देश में अगर योग्य लोग बहुत सारे हो गए हैं तो अपनी लेकिन वहाँ पर उनकी जो वास्तविक समस्याएँ हैं, जो जेन्युइन समस्याएँ हैं, उन समस्याओं का समाधान नहीं होता तो वो अपनी पार्टी बना लेते हैं, नई पार्टी बना लेते हैं, इसी तरह नई संस्थाएँ बना लेते हैं। लेकिन ये भी हो सकता है नई संस्था भी बनाई जा सकती, नई पार्टी बनाई जा सकती है और अपनी संस्था के भीतर ही एक 10, 20, 30, 50 लोगों के ग्रुप की एक कमेटी भी बनाई जा सकती है जो सही मार्गदर्शन हेतु तो अपनी सलाह और सहयोग दे करके और समस्या के समाधान के लिए, जल्दी समस्या के समाधान के लिए उस एसोसिएशन को, संगठन को वो मजबूती प्रदान कर सकते हैं ताकि कैसे उन समस्याओं को, तो ऐसे में क्षमतावान लोगों को पहचानना होगा। हमारे जो एसोसिएशन है, चाहे जो भी सोसाइटियां हैं, चाहे कोई पार्टी है, तो उन पार्टी के लोगों को और उन एसोसिएशन सोसाइटी के लोगों को, योग्य और कुशल लोगों को पहचानना होगा, उनकी क्षमता को पहचानना होगा कि भाई इसके अंदर क्या क्षमता है, क्या ये अच्छा कर सकता है जिससे मेरे मेरे जो आ, मेरा जो लक्ष्य है उसमें ये मदद कर सकता है उस लक्ष्य को पाने के लिए। तो बहुत सारे लोग ईमानदार सोच के होते हैं, लोभ लालच नहीं होता है बहुत सारे लोगों को, तो ऐसे लोगों को पहचानना होगा ताकि उनको उनके उनके हिसाब से कोई पद दे करके संस्था के अंदर, एसोसिएशन के अंदर खुद के जो सपनों को पूरा करने में जिससे मदद मिलेगी, खुद के लक्ष्य को, लक्ष्य बड़ा होना चाहिए, हर किसी का लक्ष्य बड़ा होना चाहिए, अच्छी बात है, विजन अच्छा होना चाहिए, मिशन अच्छा होना चाहिए, मन में ईमानदार भाव होना चाहिए, तो हर लक्ष्य को पाया जा सकता है। इसी तरह से अब हमारे CPMF, CAPF के जो भूतपूर्व सैनिक, जैसे कि असम राइफल है, CRPF, BSF, CISF इत्यादि के भूतपूर्व सैनिकों ने अपनी अपनी एसोसिएशन तो बनाई है, सोसाइटियां बनाई है, लेकिन उनके अंदर कमेटियां होना भी बहुत आवश्यक है।
इसलिए सभी बुद्धिजीवी लोग अपनी अपनी उसमें एक कमेटी का गठन करें और संगठन के जो मुखिया लोग हैं उनका, उन्हें भी अपने उन लोगों को फ़ोन करना चाहिए, फ़ोन द्वारा ऐसे सक्षम लोगों को, ताकि वो उनकी मदद ले सके और उनके जो सही नियम के हिसाब से उस संगठन को सही रास्ते पर चलाने के लिए मदद ली जा सकती है। कोई गलत चल रहा है तो उसका जो निवारण के लिए, उसमें सुधार के लिए प्रपोजल दे, जिससे समस्या का समाधान हो सकता है। असम राइफल भी एक पैरामिलिट्री फोर्स है, एक त्याग परिश्रम, सेवा शौर्य बलिदान वाली गौरवशाली इतिहास है इसका। और इसके बावजूद भी असम राइफल का 90 परसेंट जवान, जैसे कि मैंने पहले वीडियो में भी बताया था, 90 परसेंट जवान मजबूरी में अपनी सरकारी जॉब छोड़कर वॉलंटियर रिटायर आने को मजबूर हुआ है, जिससे उसे बड़ी हानि का सामना करना पड़ा। और यहाँ तक कि MoD आर्मी ऑपरेशनल कमांड के अंदर सेवा के बावजूद जो 2004 के बाद के लोग हैं वो भर्ती हुए हैं, उनकी पेंशन तक नहीं है। वह देश की कठिन और विपरीत हालातों में आर्मी MoD ऑपरेशनल कमांड में देश की सेवा कर रहे हैं, इसलिए उन्हें रक्षा मंत्रालय के कर्मचारी यदि पेंशन के हकदार हैं, वो भी इनकी तरह वो भी हैं, हकदार हैं, तो यदि रक्षा मंत्रालय के कर्मचारी वह हैं तो जो army commanded MOD army commanded force है, उनके जो सदस्य हैं उन वो भी पेंशन उन्हीं की तरह, भले ही मानदेय में कुछ कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन सिस्टम में कम ज़्यादा नहीं हो सकता। लेकिन अन, लेकिन सिस्टम में ऐसा नहीं हो रहा है। एक जैसी सेवा है तो एक जैसी welfare व्यवस्था का भी होना एक उनका मौलिक हक है जो ज़रूरी है। कहते हैं सर्वे भवन्तु, एक श्लोक है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित दुख भाग भवेत्। इस मंत्र के हिसाब से चलना चाहिए। दरअसल चौथे वेतन आयोग तक असम राइफल में जो सिस्टम था फिर भी अच्छा था, लेकिन दुख इस बात का था कि कुछ हमारे ऑफिशियल ट्रेड वर्ग के कुछ लोगों का जो प्रमोशन इत्यादि की जो व्यवस्था थी सिस्टम के अंदर, वह इतनी अच्छी नहीं थी। क्योंकि हमारे जो असम राइफल की मैं बात कर रहा हूँ, जो आर्मी ऑपरेशनल कमांडेड एक फोर्स है और उसका जो अभी जो एडमिनिस्ट्रेशन जो एमएचए के पास है तो उनका जो प्रमोशन बरसों तक वो लेस नायक नायक और हौलदार में वो अटके रहते थे, उनकी काली फीती भी सफ़ेद हो जाती थी। ऐसा वो लोग खुद भी कहते हैं और हमने भी देखा है, कई लोग हौलदार में काफ़ी 25-30 साल तक भी हौलदार में बहुत कम लोग जेसीओज बन पाते थे, क्योंकि ऑफिशियल स्टाफ एक ट्रेड वर्ग में है, ये पढ़े लिखे लोग होते हैं। उनका भी हक बनता है कि उन्हें भी सर्व सही प्रमोशन मिलना चाहिए और क्योंकि उस टाइम जो है बाकी जीडी सिग्नल, बाकी कई ट्रेडों का, के लोगों का प्रमोशन अच्छा होता था। 20 साल में कई लोग सूबेदार 25 साल में हॉनरी लेफ्टिनेंट 30 साल में हॉनरी कैप्टन इत्यादि, सूबेदार मेजर इत्यादि बन जाते थे। लेकिन हमारे जो ऑफिशियल स्टाफ है वो लोग नहीं बन पाते थे। वो 20-25 साल तक जो है हौलदार में नायक में, हौलदार में ऐसे अटके रहते थे। तो उसके लिए ये था कि उनके लिए एक सही पॉलिसी, एक प्रपोजल पास कराया जाना चाहिए था। आ, क्योंकि इसके साथ साथ ये अच्छी बात है कि are Assam rifle MOD operational command के अंदर है तो इसको जो है एमओडी के तर्ज में एमओडी के अंदर ले लिया जाना चाहिए था कई, लेकिन इससे पहले यह बहुत ज़रूरी है कि इस सिस्टम के अंदर जो भी जितने लोगों को जो हानि हुई है, जो जायज़ हानि की भरपाई के लिए उनका जो जो जायज़ बेनिफिट है, जो जायज़ जो भी जो योग्य लोग हैं उनका जो प्रमोशन पेंशन इत्यादि का जो जो बेनिफिट उससे पहले पहले तो मतलब ये अच्छी बात है कि एमओडी आर्मी में लेने के लिए मुहिम छेड़ी है, ये अच्छी बात है, लेकिन उससे पहले एकदम वो नहीं होगा, उसके बाद आप केस लड़ते रहें, लेकिन उससे पहले ऐसा होना चाहिए, खासकर ये जो हमारी असम राइफल जैसी जो भी पैरामिलिट्री फोर्स है इनका। तो यहाँ पर अभी मैं आऊँगा फिर वही चौथे वेतन आयोग के समय असम राइफल को पूरी फोर्स को डिग्रेशन कर दिया गया, जबकि असम राइफल के जिन ट्रेड वर्गों का सही प्रमोशन पॉलिसी नहीं थी उनके लिए सही प्रमोशन पॉलिसी का, खासकर हमारे ऑफिशियल बाबूजी लोगों के लिए और तकनीकी वर्ग जैसे साइपर हौलदार है, साइपर लोग हैं, इनके लिए आ, और भी जो भी योग्य मतलब क्वालिफाइड लोग, पढ़े लिखे लोग जो भी जिस भी ट्रेड में, उनके लिए एक सही प्रपोजल बना करके उसे पास कराना चाहिए था जिम्मेदार लोगों को, आ, क्योंकि ड्यूल कमांड के अंदर यह सब संभव था।
यदि वह चाहते कि उनको गृह मंत्रालय का प्रमोशन पॉलिसी दी जाए तो वह भी दी जा सकती थी, क्योंकि ड्यूल कमांड है तो ड्यूल कमांड जब हो सकती है तो ड्यूल पॉलिसी, welfare पॉलिसी भी हो सकती है, ताकि उनको उनकी योग्यता के अनुसार प्रमोशन मिलना उनका जायज़ हक है। हम किसी ऑफिशियल स्टाफ के खिलाफ नहीं है। हमें खुद दुख होता था कि जब वो एक जो है और चाहे हमारा जीडी का जो हॉनरी कैप्टन, हॉनरी लेफ्टिनेंट लगा के घूम रहा है, पाँच क्लास पढ़ा हुआ है, चार क्लास पढ़ा हुआ है, आठ क्लास पढ़ा हुआ है, एक हाई स्कूल इंटर करने के बाद से हाई स्कूल से कम में जो है क्लर्क नहीं बनता, तो उसका भी हक बनता है कि वह भी हॉनरी कैप्टन, हॉनरी लेफ्टिनेंट तक उसी तरह बनना चाहिए, लेकिन उसको समय पर प्रमोशन नहीं मिला, बाकी नहीं मिलता था। तो ये अच्छी ये था कि उन्होंने कोर्ट द्वारा ये लिया, मतलब इस, लेकिन सिस्टम को जो जो पूरा ही सिस्टम डिग्रेशन हुआ वो ठीक नहीं है, क्योंकि ड्यूल कंट्रोल के अंदर जो हमारी फोर्स है, जैसे हमारा जो बल है, इसमें जो खासकर हमारा आपको आप जीडी है, सिग्नल है, मेडिकल नर्सिंग असिस्टेंट मेडिकल है और आपके क्लरिकल है, कई ट्रेड, अन्य ट्रेड सभी लोग विपरीत और कठिन हालातों में, लेकिन इसमें हाँ कुछ लोग ऑपरेशन नहीं करते हैं, लेकिन आउटपोस्टों में ये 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 जो है, ये भी जो है रहते हैं और कठिन और विपरीत हालातों में, हालाँकि जो जीडी का ज़्यादा आदमी वॉलंटियर रिटायरमेंट आने को मजबूर हुआ है, क्योंकि सबसे ज़्यादा परेशानी उसको है। सबसे ज़्यादा 20 से 25 साल के बीच में हमारा जीडी का जवान, सिग्नल का जवान, नर्सिंग असिस्टेंट इत्यादि वर्ग के लोग जो है हमारे जो वॉलंटियर रिटायरमेंट पेंशन आने को, वॉलंटियर रिटायरमेंट आने को मजबूर हुए हैं, जिसमें मैंने पहले भी बताया था कि इनकी तादाद 80 से 90 परसेंट है वॉलंटियर रिटायरमेंट पेंशनरों की। तो ये बहुत गलत फैसला था, गलत तरीका था। इसको जो है हमारे बाबूजी और ऑफिशियल स्टाफ और साइफर इत्यादि ट्रेड वर्गों के लिए प्रपोजल को पास करा के इसको ठीक से करा के इसको जो जो असम राइफल, जिससे असम राइफल का जो गैलेंट्री इतिहास है, जिस असम राइफल का एक प्राइड है, एक गौरवशाली इतिहास है, उसको बरकरार रखा जाता। लेकिन यह बहुत गलत था, उसको तुष्टिकरण करके हमारे फोर्स को, पूरी फोर्स को डिग्रेशन कर दिया गया। दुर्भाग्य की बात थी। जहाँ से असम राइफल के जवान को इस तुष्टिकरण सिस्टम ने हमारी GD signal medical nursing assistant जो कि हमेशा ऑपरेशनल ड्यूटी करते हैं, उनके साथ बहुत बड़ा अन्याय हुआ। बहुत से लोगों को गलत दिशा में भटकने के लिए मजबूर कर दिया सिस्टम ने और तुष्टिकरण सिस्टम ने और बहुत सारे लोगों को उन्हें अपनी सरकारी सर्विस का जो कि 20 साल के बाद जो है उनकी हालत ऐसी कर दी कि उन्हें मजबूर कर दिया कि उन्हें अपनी सरकारी नौकरी छोड़कर वॉल्टियर रिटायरमेंट जाने को मजबूर होना पड़ा। हालाँकि दूसरे को दोष देना ठीक नहीं, लेकिन कहीं ना कहीं ताली एक हाथ से नहीं बजती है। यदि इतना जवान अस्सी नब्बे परसेंट आदमी जवान अगर वॉल्टियर रिटायरमेंट जा रहा है तो अपनी सरकारी नौकरी छोड़ करके पैंतीस चालीस साल पैंतालीस साल की उम्र में तो यह एक इससे साबित होता है कि ये जो है बहुत इसमें अपीजमेंट हो रहा है, बहुत ये सिस्टम गलत तरीके से चल रहा है। और जहाँ तक गलती की बात थी, एक जवान बीस बाईस साल जब भर्ती होने से पहले वह गलती नहीं करता है, कोई भी जब उसका साफ सुथरा चरित्र होता है तभी वह भर्ती होता है, तभी वह मेडिकल पास होता है, फिजिकल पास होता है, रिटर्न पास होता है। यदि उसका चरित्र खराब होता तो वह भर्ती ही क्यों होता? उसका फिजिकल मेडिकल सब कुछ एग्जाम्पलरी होता है, ए वन होता है, तब जा वहाँ जाने के बाद, भर्ती होने के बाद वो एकदम कैसे बिगड़ जाता है। यह एक गंभीर और चिंतन और मनन करने की बात है। सिर्फ जवान को दोष देना उचित नहीं होगा, सिस्टम को दोष देना, सिस्टम को सुधारना उचित होगा। इसलिए मैं असम राइफल के और जो पैरामिलिट्री फोर्स है, सीएपीएफ में, हमारे देश का जो भी भारतीय सशस्त्र सेनाओं में जो युवा हैं वो देश का भविष्य है। कल उन्होंने देश को चलाना है, इसलिए उनका जीवन अंधकार में ना हो। और आज के युवा का जीवन जब अंधकार में नहीं होगा तो कल को देश का भविष्य भी अंधकार में नहीं होगा। यहाँ मैं एक बात और थी, जो असम राइफल में जो कार्डर अफसर हैं उन्हें भी थोड़ा फर्दर प्रमोशन आगे तक मिलना चाहिए था। यह उनका भी पॉइंट है, उनका पॉइंट है, उनका मौलिक हक है, क्योंकि सीएपीएफ में जब आईजी रैंक तक हो सकता है तो असम राइफल के कार्डर अफसर का भी हक बनता है। लगभग उसके समानांतर इक्विवेलेंट MoD operational command में उन्हें ब्रिगेडियर इक्विवेलेंट या मेजर जनरल इक्विवेलेंट का जो पद होना चाहिए, ऐसा जो लोग योग्य हैं उनको, यह एक जायज़ पॉइंट है, उनका भी, उनको भी दिया जाना उनका मौलिक हक है। योग्य लोगों का हक बनता है, इसलिए यहाँ पर यह, ये भी गड़बड़ हुई है। इसको भी सही तरीके से ये इसको चौथे वेतन पे कमीशन द्वारा जो भी है, इसको सही से बनाया नहीं गया। बाकी असम राइफल में जो आमतौर पर प्रमोशन था, वह सिपाही, लेंस नायक नायक, हवलदार, नायक सूबेदार सूबेदार, major, honorary lieutenant, honorary captain MOD army की तरह ही चौथे वेतन आयोग तक दिया जाता था, जो कि जायज़ था, संवैधानिक मौलिक था। मैंने पहले कहा था, हमारे बाबूजी लोग ऑफिस और क्या कहते हैं, क्लरिकल स्टाफ और ये साइफर तकनीकी सिस्टम को भी सही प्रमोशन मिलना उनका मौलिकता था, नैतिक अधिकार था, मानवतावादी था, लेकिन इसे तोड़ मरोड़ करके सिस्टम ने असम राइफल के होनहार लोगों के भविष्य को अंधकार में बना दिया। जो आज हमें ज़रूरत है इसको सुधारने की, आज देश के अंदर सुधारवादी योग्य प्रधानमंत्री है और देश के अंदर बहुमत की सरकार है, तो यह सब राजनीति से ऊपर उठ करके जिम्मेदार लोगों को निर्धारित प्रणाली द्वारा इन समस्याओं का समाधान के लिए किया जाना चाहिए और इस प्रॉपर चैनल इसको राष्ट्रपति महोदय से, प्रधानमंत्री महोदय से और रक्षा मंत्री, गृह मंत्री इत्यादि महोदय से मिल करके इस गंभीर चुनौतियों को का हल, समस्याओं का हल समाधान के लिए जिम्मेदार लोगों से, हाई प्रोफाइल लोगों को, जिम्मेदार लोगों को मिलना चाहिए ताकि आगे भविष्य में उनके सामने गंभीर चुनौती ना आए। तो आज के लिए मैं इतना ही कहूँगा और क्योंकि अंत में कहता हूँ कि अपीजमेंट, किसी ने कहा है appeasement, hypocrisy and corruption is the more dangerous disease than AIDS. तो हम कहते हैं ये बीमारी खतरनाक है, ये बीमारी खतरनाक है, लेकिन उन सब बीमारियों से खतरनाक बीमारी है अपीजमेंट, हिपोक्रेसी, करप्शन जो और अपीजमेंट। तो इसका हिंदी आप देख लेना डिक्शनरी में, और करप्शन, हिपोक्रेसी और अपीजमेंट मैंने बताई है सबसे खतरनाक गंभीर बीमारी, इससे गंभीर बीमारी कुछ नहीं है। तो इन बीमारियों का इलाज भी हमें करना होगा, तभी हमारे फोर्स बल और देश की समस्याओं का समाधान होगा। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिएगा ताकि आने वाले समय में और भी हम भारतीय सशस्त्र सेनाओं की जो welfare संबंधित जानकारी और उसके लिए आगे हम क्या-क्या कर सकते हैं और इसके बारे में हम चर्चाएँ करते रहेंगे। आप वीडियो को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। और आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, हैप्पी डे, गुड डे।